Hello friends, welcome to Quant Study. आज का हमारा चैप्टर है ODD ONE OUT और ये हमारी रीजनिंग सेक्शन का एक पार्ट है और आज हम इसका करने जा रहे हैं पार्ट वन। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा हम Facebook और INSTAGRAM पर भी एक्टिव हैं। जल्दी से हमें हर जगह फॉलो कर लीजिए और किसी भी अपडेट को मिस मत कीजिए। ये है चार टाइप्स जिसके बेस पर आपको ODD ONE OUT के क्वेश्चंस आते हैं। सबसे पहली टाइप है अल्फ़ाबेट के बेस पे आ सकते हैं आपको, या फिर वर्ड्स के बेस पे आ सकते हैं, नंबर्स के बेस पे भी आ सकते हैं, या फिर फिगर्स के बेस पे भी आ सकते हैं। तो आज जो हम करने जा रहे हैं वो है based on alphabets and group of alphabets. ठीक है, तो इसमें कुछ पॉइंट हैं जो आपको याद रखने हैं, जैसे कि अल्फ़ाबेट्स की न्यूमेरिकल वैल्यू क्या होती है, ए की वन है, बी की टू है, सी की थ्री है, ऐसे करते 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 वाई की ट्वेंटी फाइव है, जेड की ट्वेंटी सिक्स है। साथ ही उनके रिवर्स जो होते हैं अल्फ़ाबेट्स के वो क्या होंगे, जैसे ए अगर स्टार्टिंग से फर्स्ट पोजीशन पे है तो जेड एंड से फर्स्ट पोजीशन पे है तो ए का रिवर्स हो गया जेड। वैसे ही बी स्टार्टिंग से सेकंड पोजीशन पे है, वाई एंड से सेकंड पोजीशन पे है तो बी का रिवर्स हो गया वाई, वैसे ही सी का एक्स एंड सो ऑन। इसको करने की एक मैंने ट्रिक भी बताई थी जो कि मैंने आपको बताई थी हमारे चैप्टर सीरीज़ में और उसके पार्ट टू में। Chapter series part two totally alphabet series पर बेस्ड था और वो पार्ट शुरू करने से पहले मैंने आपको ये सब चीज़ें बताई थी कि एक एक अल्फ़ाबेट की वैल्यू क्या है, उनका रिवर्स क्या है और रिवर्स को फाइंड करने की ट्रिक भी बताई थी। ठीक है, थर्ड चीज़ जो हमें ध्यान रखनी है अल्फ़ाबेट सीरीज़ पे वो होंगे कॉन्सोनेंट वर्सेस वॉबल्स, ये भी आ सकते हैं। फोर्थ चीज़ हमें prime numbers, squares, cubes, even odd etcetera ये सब चीज़ें याद रखनी है कि कौन से नंबर प्राइम नंबर होते हैं। जब हम किसी एक अल्फ़ाबेट को उसकी न्यूमेरिकल वैल्यू में कन्वर्ट कर देते हैं तो उसके बाद हम वो पूरा क्वेश्चन मैथ की टर्म्स में सॉल्व करते हैं। ठीक है, फॉर एग्जांपल आपके पास आ जाएगा एक अल्फ़ाबेट एम, तो जब हम उसको कन्वर्ट करेंगे उसकी न्यूमेरिकल वैल्यू में वो होता है थर्टीन, तो हमें पता है कि थर्टीन एक प्राइम नंबर है। अगर आपको प्राइम नंबर नहीं पता क्या होते हैं तो वो मैं आपको अभी बता देता हूँ। प्राइम नंबर वो होते हैं जो वन से ग्रेटर नंबर होता है और वो सिर्फ खुद से या फिर वन से डिवाइड हो सकता है। ठीक है, अभी आपको ये चीज़ समझ नहीं आ रही होगी, एग्जाम्पल देखेंगे आपको ये चीज़ समझ आ जाएगी। एक नंबर कंसिडर कर लीजिए सेवन। अब सेवन को आप किन किन नंबर से डिवाइड कर सकते हैं? सेवन को आप या तो वन से डिवाइड करोगे, ठीक है, वन से डिवाइड करोगे तो सेवन आएगा हमारा क्वोशेंट, और अगर आप सेवन को खुद से यानी कि सेवन से ही डिवाइड करोगे तो हमारा क्वोशेंट आएगा वन, यानी कि हमारे सेवन जो है सिर्फ दो नंबर से डिवाइड हो सकता है, एक नंबर इटसेल्फ यानी कि सेवन खुद या फिर वन से। तो ऐसे सारे नंबर्स जो कि वन से बड़े हैं और या तो खुद से या फिर वन से डिवाइड हो सकते हैं, उन सब नंबर्स को प्राइम नंबर कहते हैं। सिर्फ इन्हीं दो फैक्टर्स पे हम प्राइम नंबर डिसाइड करते हैं। अगर वो नंबर खुद से वन से उसके अलावा किसी और नंबर से भी डिवाइड करता होगा तो उसको हम प्राइम नंबर नहीं कहेंगे।
कुछ और एग्जांपल्स है जहाँ से हमारी प्राइम नंबर्स की सीरीज शुरू होती है, जैसे कि two, three, five, seven, eleven, thirteen, seventeen, nineteen. ये सब नंबर्स या तो खुद से डिवाइड हो सकते हैं या फिर वन से, ठीक है। उसके अलावा और ये किसी नंबर से डिवाइड नहीं हो सकते। अब आते हैं हमारे क्वेश्चंस की सीरीज पे। सबसे पहला क्वेश्चन कह रहा है कि ऑड वन बताइए इन चार ऑप्शंस में से। हमारे पास ऑप्शंस है A option B Y, B option F F U, C option L O, D option K Q. तो हम अपना क्वेश्चन स्टार्ट करना शुरू करेंगे। जैसे ही मैंने पहला ऑप्शन देखा बी वाई, तो मुझे एक चीज़ पता चल गई कि वाई तो है बी का रिवर्स। तो हम इस पे रिवर्स वाला लॉजिक अपना के देखते हैं हर ऑप्शन पे। तो पहला ऑप्शन तो हमें पता चल गया कि भाई रिवर्स है बी वाई। सेकंड ऑप्शन पे आए, हमने देखा एफ है, एफ का रिवर्स हमें निकालना है। एफ की पोजीशन होती है छः, तो एफ का रिवर्स आएगा twenty seven minus six which is twenty one, और ट्वेंटी वन अल्फाबेट कौन सा होता है, वो होता है यू। तो एफ यू एकदम करेक्ट बैठा है, एफ यू हो जाएगा एक दूसरे का रिवर्स। थर्ड ऑप्शन पे आएंगे एल, एल की वैल्यू होती है ट्वेल्व, एल का रिवर्स आएगा ट्वेंटी सेवन माइनस ट्वेल्व जो कि होगा फिफ्टींथ अल्फ़ाबेट। तो हमारा फिफ्टींथ अल्फ़ाबेट कौन सा होता है, वो होता है ओ। तो यानी कि एल और ओ एक दूसरे के ऑपोजिट है। हमारा थर्ड ऑप्शन भी एल ओ जो है अभी तक सही चल रहा है हमारे पैटर्न के हिसाब से, अभी तक हमें कोई भी ODD ONE OUT नहीं मिला है। अब आते हैं हमारे फोर्थ ऑप्शन पे, के, के की वैल्यू होती है इलेवन, और जब हम ट्वेंटी सेवन से इलेवन माइनस करेंगे तो हमारे पास आएगा सिक्सटीन, और सिक्सटीन्थ अल्फ़ाबेट होता है हमारा पी, पर हमें ऑप्शन में दिया हुआ है के के साथ क्यू, तो यानी कि क्यू जो है वो के का रिवर्स नहीं है, और हमें हमारा ODD ONE OUT यहीं पर मिल गया, हमारा डी ऑप्शन है के क्यू। सेकंड क्वेश्चन पर आते हैं, हमारे पास ऑप्शन है ए के बी जे सी जी और डी ऑप्शन है एस। तो अब हम क्या करेंगे, इनको इनकी न्यूमेरिकल वैल्यूज दे देंगे। तो हमें पता है के की वैल्यू होती है इलेवन, जे की होती है टेन, जी की होती है सेवन, एस की होती है नाइनटीन। अब हमारे पास कुछ लॉजिक्स थे जो मैंने आपको बताए थे और उनके बेसिस पे हमें इनको डिकोड करना होता था। हमारे लॉजिक्स क्या थे, consonant versus vowels, prime numbers, squares, cubes, even odd etcetera. हम ये सारे लॉजिक एक एक करके इन पे लगा के देखेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे कॉन्सोनेंट वर्सेस वॉवल। तो हमें दिख रहा है कि के, जी, जे, एस ये चारों जो है कॉन्सोनेंट है, वॉवल्स नहीं है, तो ये वाला लॉजिक तो हम अप्लाई नहीं कर सकते, ये कट गया। अब हम देखेंगे प्राइम नंबर। तो हमें पता है प्राइम नंबर क्या होते हैं, जो सिर्फ खुद से डिवाइड होते हैं या फिर वन से डिवाइड होते हैं। तो यहाँ पे हमें दिख रहा है कि इलेवन, सेवन और नाइनटीन ये तीन नंबर्स जो हैं ये प्राइम नंबर्स हैं, क्योंकि ये सिर्फ खुद से डिवाइड होते हैं और वन से डिवाइड होते हैं। जबकि टेन एक ऐसा नंबर है जो खुद से भी डिवाइड होता है, वन से भी डिवाइड होता है, टू से भी डिवाइड होता है और फाइव से भी डिवाइड होता है। तो हमारे पास इकलौता ऑप्शन बी ही है जो कि प्राइम नंबर नहीं है, तो हमारा ODD ONE OUT आ गया, हमारा ऑप्शन बी जे।
आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर, D N P Y, same चीज़ करेंगे, इनको इनकी न्यूमेरिकल वैल्यू असाइन करेंगे। डी होता है फोर, एन होता है फोर्टीन, पी होता है सिक्सटीन, वाई होता है ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अब हम देखेंगे इस पे क्या लॉजिक अप्लाई होना है। हमारे पास लॉजिक थे कॉन्सोनेंट वर्सेस वॉवल्स, तो चारों के चारों हमारे पास कॉन्सोनेंट है, ये लॉजिक कट गया। सेकंड हमारे पास लॉजिक था प्राइम नंबर्स का, तो यहाँ पे चार, चौदह, सोलह और पच्चीस, चारों के चारों नंबर ऐसे हैं जो कि प्राइम नंबर नहीं है, तो ये वाला लॉजिक भी नहीं लगेगा। अब आते हैं स्क्वायर्स पे, तो चार हमें पता है दो का स्क्वायर है, सोलह हमें पता है चार का स्क्वायर है, पच्चीस हमें पता है पाँच का स्क्वायर है। एकलौता ऑप्शन बी ही है जो किसी का भी परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, तो हमारी स्क्वायर वाला लॉजिक इस पे अप्लाई हो गया और हमारा ऑप्शन बी जो है क्लियरली ODD ONE OUT है, तो हमारा ऑप्शन बी हमारा फाइनल आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया फाइंड ODD ONE OUT. तो हमें यहाँ पर दिख रहा है कि इसमें सिंगल अल्फ़ाबेट नहीं है, इसमें ग्रुप ऑफ अल्फ़ाबेट्स हैं, और ग्रुप ऑफ अल्फ़ाबेट्स में हम जैसे ये पिछले जो लॉजिक हमने देखे कॉन्सोनेंट, प्राइम नंबर, स्क्वायर, ये वाले अप्लाई नहीं करते हैं, हम इसमें देखते हैं या तो इनके बीच का गैप या फिर इनका रिवर्स। तो सबसे पहले इनका गैप और रिवर्स देखने के लिए इनको इनकी न्यूमेरिकल वैल्यू असाइन करनी पड़ेगी। हमारे पास डी जे एफ आ गया, डी होता है फोर, जे होता है टेन, एफ होता है सिक्स, वैसे ही पी टी डी में पी होता है सिक्सटीन, टी होता है ट्वेंटी, डी होता है फोर, के एक्स एम में के होता है इलेवन, एक्स होता है ट्वेंटी फोर, एम होता है थर्टीन, एन वी जे में एन होता है फोर्टीन, वी होता है ट्वेंटी टू, जे होता है टेन। अब हम क्या करेंगे, इनके गैप्स देखेंगे, तो फोर और टेन में छः का गैप है और छः हमें यहाँ दिख रहा है, सिक्सटीन और ट्वेंटी में चार का गैप है और चार हमें यहाँ दिख रहा है, इलेवन और ट्वेंटी फोर में तेरह का गैप है और तेरह हमें यहाँ दिख रहा है, चौदह और बाईस में आठ का गैप है और यहाँ पे हमें आठ नहीं दस दिख रहा है। तो हमारा ये वाला option clearly odd one out हो गया। हमने कुछ नहीं किया, इन नंबर्स को इनकी वैल्यूज असाइन की और इनके गैप देखना शुरू किया, तो हमारा फाइनल आंसर है एन वी जे जो है वो एक ODD ONE OUT टर्म है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है बी से L, B C L H, तो हम वही करेंगे, इनको इनकी न्यूमेरिकल वैल्यूज असाइन करेंगे। बी होता है टू, सी होता है थ्री, एल होता है ट्वेल्व, एच होता है एट, ठीक है। अब हम लगाएंगे इन पर वही वाले लॉजिक्स। लॉजिक्स क्या थे हमारे पास, consonant versus vowel, prime number, squares, cubes, even odd etcetera, ठीक है। सबसे पहले हमने देखा कि ये चारों के चारों ऑप्शन जो है वो तो हैं कॉन्सोनेंट्स, इनमें कोई भी वॉवल्स नहीं है, तो पहला लॉजिक कट गया, ठीक है, ये तो लग नहीं सकता। सेकंड लगाया हमने प्राइम नंबर का, तो हमने देखा कि बी की होती थी वैल्यू टू, सी की थ्री, एल की ट्वेल्व और एच की एट, तो इसमें से टू और थ्री जो है वो प्राइम नंबर है, बाकी ट्वेल्व और एट जो है वो नहीं है। तो दो ऑप्शन हमारे पास ऐसे आगे जो प्राइम है, दो नहीं है, तो ये वाला भी लॉजिक नहीं लगेगा इस पर। नेक्स्ट आएंगे हम स्क्वायर्स पे, तो ये किसी का भी स्क्वायर नहीं है, ठीक है, ना टू है, ना थ्री है, ना ट्वेल्व है, ना एट है, तो स्क्वायर वाला लॉजिक भी हमारा हो गया कैंसिल। अब लगाएंगे हम क्यूब्स का लॉजिक, तो टू किसी का क्यूब नहीं होता, थ्री भी किसी का नहीं होता, ट्वेल्व भी किसी का नहीं होता, पर एट होता है टू का क्यूब, तो एट आ रहा है हमारा यहाँ पे टू का क्यूब, तो हमारा एच ही होगा हमारा फाइनल आंसर। और किस लॉजिक से हमारा आंसर आया, क्यूब्स के लॉजिक से, ठीक है।
तो एच आ गया हमारा फाइनल आंसर। अब आया फाइंड ODD ONE OUT, और यहाँ पर सिंगल अल्फ़ाबेट नहीं है, यहाँ पे अल्फ़ाबेट के ग्रुप्स हैं। तो यानी कि इसमें या तो हम गैप ढूंढ के आंसर निकालेंगे या तो हम रिवर्स ढूंढ के। तो इनको हमने इनकी वैल्यूज असाइन कर दी। जेड जेड हो गया twenty six twenty six, F T हो गया सिक्स और ट्वेंटी, एक्स बी हो गया ट्वेंटी थ्री और टू, के क्यू हो गया इलेवन और सेवनटीन। अब हम ढूंढेंगे इनका गैप। तो ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी सिक्स में है ज़ीरो, सिक्स और ट्वेंटी में है फोर्टीन का, ट्वेंटी थ्री और टू में है ट्वेंटी वन का, इलेवन और सेवनटीन में है सिक्स का। तो गैप्स का कोई लॉजिक नहीं बना, ज़ीरो, फोर्टीन, ट्वेंटी वन, सिक्स, इनमें कोई लॉजिक नहीं बना, ठीक है। तो हम नेक्स्ट आएंगे रिवर्स पे। अब आप देखिए कि ये एग्जैक्ट रिवर्स तो नहीं है, ठीक है, क्योंकि Z का एग्जैक्ट रिवर्स तो A होना चाहिए था, ठीक है। तो यहाँ पे Z का रिवर्स Z ही दिया हुआ है। पर एक चीज़ है कि अगर हम A अल्फ़ाबेट से वापस रिवर्स में जाएं, A से एक माइनस करोगे तो Z आ जाएगा। बेशक ये एग्जैक्ट रिवर्स नहीं है, पर कहीं ना कहीं ये रिवर्स के करीब है। तो हम इस लॉजिक पे थोड़ा सा भरोसा करके अपना क्वेश्चन कंटिन्यू कर सकते हैं। नेक्स्ट चीज़ F है, F की वैल्यू होती है सिक्स। जब हम इसका रिवर्स निकालेंगे ट्वेंटी सेवन माइनस सिक्स वो आएगा ट्वेंटी वन, पर यहाँ पे हमें ट्वेंटी वन नहीं दिया हुआ है, F के साथ दिया है ट्वेंटी, तो ट्वेंटी भी तो ट्वेंटी वन से एक माइनस करेंगे तो आ जाएगा, है ना। तो यानी कि हमने जो लॉजिक अप्लाई किया वो कुछ हद तक सही जा रहा है। नेक्स्ट पे आए हम x, x की वैल्यू होती है ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी सेवन में से जब आप ट्वेंटी फोर माइनस करोगे आपके पास आएगा थ्री, और यहाँ पे सेम पैटर्न अप्लाई करते हुए हम थ्री माइनस वन करेंगे तो हमारा पैटर्न अभी तक फॉलो हो रहा है। K आया, K की वैल्यू होती है इलेवन, जब हम ट्वेंटी सेवन में से इलेवन माइनस करेंगे हमारे पास आएगा सिक्सटीन, और जब हम सिक्सटीन में से माइनस करेंगे तो हमारे पास यहाँ पे इलेवन के साथ फिफ्टीन आना चाहिए था, जबकि यहाँ पे सेवनटीन आ रहा है, जो कि हम सिक्सटीन में वन प्लस करने से लाते हैं। तो इस पॉइंट पे आके हमारा माइनस वन वाला पैटर्न हो गया ख़राब और यहाँ पर आ गया प्लस वन। तो क्लियरली यही ODD ONE OUT है और हमारा फाइनल आंसर है के क्यू। इसी के साथ हमारा ODD ONE OUT चैप्टर का पार्ट वन ख़त्म होता है, जिसमें हमने पढ़े alphabet based ODD ONE OUT की सीरीज़। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे वर्ड्स के बेस पर ODD ONE OUT और उसके बाद नंबर्स और फिगर्स के बेस पर। तो आज का वीडियो लेक्चर हम यहीं पर क्लोज करते हैं। Thank you.